पाकिसरे पियम मोदी लोग सभा चुनाव का शंकलात करेंगे और टोंक डेपुटी सीम सचुन पालिट का गड़ है ऐसे में पियम मोदी की जन सभा को सफल बनाने के लिए बीजेपी ने भी एड़ी चोटी का जोर लगा दिया है विधान सभा चुनाव के बाद प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी आज फिर राजस्थान आ रहे हैं पियम मोदी टोंक में दोपहर करीब दो बजे चुनावी सभा कर लोग सभा चुनाव के लिए बीजेपी के लिए प्रचार की शुरुबात करेंगे और रैली के दौरान पिय प्रदेश कोर कमीटी के सदस्य और कुछ मौझूदा विधायक और पूर्व विधायक मौझूद रहेंगे और चलिए अब आपको मिनट टू मिनट कारिक्रम बताते हैं प्रधान मंत्री के इस विजय संकल प्रयली के बारे में बताते हैं बाराह बज़े दिल्ली से जैपूर के रवाना होंगे पीम मोदी दोपहर बारह बचकर 75 मिनट पर वह जैपूर ऑफोर्ट पहूचर गर के और दोपहर बज़े जैपूर से हलीकॉप्टर से वो टूंग जाएंगे दोपहर एक बचकर 35 मिनट पर वो टोंग हली पैट पहुंचेंगे और दोपहर एक बचकर 45 मिनट पर सभाइस थल पहुंचेंगे पीम मूदी दोपहर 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 35 मिनट पर वो सभाइस थल से हली पैट के लिए रवाना होंगे दोपेर दो बचकर पेटालीस मिनट पर हेलिकॉप्टर से जैपुर रवाना होंगे और दोपेर तीन बचकर बीस मिनट पर जैपुर एयरपोर्ट पहुँचेंगे पियम मूदी दोपेर तीन बचकर पच्छीस मिनट पर वो दिल्ली के लिए रवाना हुचाएंगे और चार बच कर 40 मिनेट पर वो दिल्ली पहुंच जाएंगे ये कारेकरम है पीम का लेकिन इस दौरे को अगर हम देखे विधान सभाचुनाओं में जो हार हुई उसके बाद आप जब बारी लोग सभाचुनाओं कियें मिशन 25 के बाद कही जा रही है तो ये पहला कारेकरम पीम मोदी का कितना महत्तपून है ये जाने के हम कोशिश करेंगे अपि ब्योरो चीफ योगेश शर्मास योगेश ये कारेकरम कितना महत्तपून हो जाता है शौंखनाद किस तरह से पीम मोदी यहाँ पर गरजिना करेंगी कौन कौन से बिंदू शामिल किये जा सकते हैं देखिए हैं देश में लोगसुबा चुनाओं को लेकर प्रचार अभियान अपने चरल पर पहुंचने हैं से पहले राजस्तान में पहला दौरा देश के बजारमति गेंद्र बोदी का लोगसुबा चुनाओं के परिपिक्ष म अज से शुरू हो रहा है और टौक से शुरूआत उनके होगी और टौक से उचनाओं में हमकार नहां पर भरेगा हैं और यह सब्सक्राइब बात यह है कि राजस्तान में पहले शुरूआत में टौक और उसके बाद चूरू में उनकी दो बड़ी सवाइं रखी गई हैं च प्र कार व बीसमें दौक सभी कर अंपर सिट्रिक डॉक Tsch कि और बॉप अट्रू में वीड हैं जिसके जर्य्यस мозवा存 लोग सबाईों के इंधर ब Bür्जिय पी अच्छा पिश्शन कर सकें ज Ilky यहां पर देखाई ही जाता है कि इसकी सर्कार होती है अब अशोग गलोग के सरकार है तो एक अहम मसला है देखिए सबसे बड़ा मसला ये कि राजस्तान के वीर सपूतों ने जिस तरह से भारत माता के लिए शहादत दे है तो यहाँ पर भी लोग काफी ज़्यदा अक्रोशित हैं कि इसको लेकर क्या कुछ किया क्या तो क्या सबसे एहम संबोधन में प्रधान मंत्री के इसी का जिक्र होगा यही सबसे एहम होगा जिक्ट काफी खर दो कोस्थ एक शहीद का गाउ आपको बिलेगा तो आजस्तान में पड़क पर शहीद और भी शपूत तो कि इसको देश के लिए इन अपनी कुर्वानिया दिये एदेश की सीमा पर शरात नर्फ़ाभि वो शहीद है और अबी बीड़ पुल्वामा गर्टना करम हुआ और उसके बाद फिर एक अमला हो उसमें राजस्तान के कई अभी सपूट शहीद भी हुए तो ऐसा में निर्मोदी का जो संबोजन होगा वो उसके याद से भी बहुत होगा कि अधिर पुल्वामा गर्टना करां के बाद पहली बार राजस्त और यह वो नगातार संबोद्रों में मैंने भी चुना हैं कि अब बहुत हो गया मजाश्त में से बाहर हो उटका है और वी उसके बाद बहुत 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 शुक्रिया होगे इस तमाम जान कारिक लिए तमारे बियोरो चीफियां पर हमें समझा रहे थे कि पियम मो प्रचार शुरू हो जाएगा